हेलो दोस्तों, मैं हूँ रवि और आज आपके लिए लेकर आए हैं एफ जेड का फुल इंजन कैसे ओपन किया जाता है। इसका हमने फर्स्ट पार्ट पहले ही डाल दिया गया था और इसका जो सेकंड पार्ट है वो हम आपके सामने दिखा रहे हैं। तो इसके लिए हमने इसका जो मैग्नेट कवर है ये देखिए इस तरीके से खोल के और इसके अंदर जो मैग्नेट कोयल डली हुई है आप देख सकते हैं, और इसकी पिकअप कोयल वगैरह सब कुछ ओपन करके हम दिखाएंगे बारीकी से आपको। ये देख सकते हैं ये बारह गुच्छों वाली मैग्नेट कोयल है। इसके अंदर इसके अंदर दो मॉडल आते हैं और इसके बाद ही हम जो सेल्फ की गिरारी है इसको हम अलग कर रहे हैं सावधानी से। ये देख सकते हैं बिल्कुल भी इसके अंदर कोई दिक्कत वगैरह नहीं है। और साथ ही साथ ये जो स्टड लगा हुआ है ये देख सकते हैं बुश टाइप में, इसके अंदर ये सेल्फ गिरारी चलती है। इसके ऊपर एक वॉशर होता है, ये खोलते टाइम अगर थोड़ा सा ध्यान रखें तो वापस फिट करने में कोई दिक्कत नहीं होती है। इसके बाद में जो इसकी मैग्नेट कोयल है इसका 19 नंबर का जो नट दिया गया है सुल्टी चूड़ियों का, इसको ओपन करके जो स्प्लेंडर वाला पुलर है ये देख सकते हैं, ये पुलर स्प्लेंडर का ही है हमने लगाया। इसके अंदर जो स्प्लेंडर प्लस के अंदर जो लगभग लगता है उसको हम अलग ऊपर वाली चूड़ियों का अलग करते हैं, ये देखें इस अनुसार। और इसको बारीकी से हमने अलग कर लिया है बिल्कुल साफ सफाई से, देख सकते हैं आप। इसके बाद में बारी है हमारे जो इसको अलग रख के इसका जो वन वे है इसको भी अलग कर दिया है। इसके बाद में जो ये गिरारी दी गई है और ये टाइमिंग चैन को अलग करने के लिए जो प्लेट लगी होती है साथ भी इसको भी हमने अलग कर लिया है। ये इसकी जो टाइमिंग चैन है ये बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी तो हमने इसको भी अलग कर दिया है। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल कट के यहाँ से ये देखिए इसकी गोलाई ज़्यादा बन चुकी है तो इसके कारण हम इसको अलग करते हैं। इसकी का इसके बाद में हम देखिए इसकी दूसरी साइड से हम जाते हैं और दूसरी साइड से इसका जो मैग्नेट कवर है ये पूरा कलर साइड का वो ओपन करते हैं, कलर साइड वाला ओपन करके। और साथ ही जो इसका ऑयल फिल्टर है इसको भी हमको अलग करना पड़ेगा, ये देख सकते हैं। इसके बाद में बारीकी से इसको सा, सावधानी से इसको अलग कर लेना है, जो इसको क्लच टापा बोलते हैं। और इसके बाद में आपको दिखाते हैं हम ये इसके अंदर जो क्लच प्लेटें हैं और प्लस प्लेटें हैं ये है। इसको ओपन करने के लिए ये क्लच सेंटर है और इसको अलग करते हैं। ये देखिए बहुत ज़्यादा कटा हुआ निकला है इसके अंदर, जिसके कारण गाड़ी का पिकअप वगैरह ख़त्म हो गया है। और साथ ही साथ इसके ऊपर चार स्प्रिंग लगी हुई हैं। और ये जो क्लच प्लेट हम ओपन कर रहे हैं एफ जेड की, ये एफ जेड के अलावा किस गाड़ी के अंदर आती है हम भी ये भी बता रहे हैं आपको। ये जो पल्सर डेढ़ सौ के अंदर जो क्लच प्लेटें आती हैं वही क्लच प्लेट हैं। ये क्लच सेंटर खुद यामा का होता है, तो ये भी ध्यान रखिए कई बार बंदा अगर कहीं कंफ्यूज हो तो। और साथ ही साथ इसके बाद क्लच कटोरे को पूरे को अलग कर देते हैं। और पीछे की ओर ये देख सकते हैं बिल्कुल सावधानी से हमने इसको अलग कर दिया है। यहाँ पे एक मोटा बुश लगा होता है वॉशर टाइप में, ये देखें। और ये मोटा वॉशर है, इसके साथ ही हम आगे दिखाते हैं इसको। और ये देखिए, इसके बाद में जो गियर सिलेक्टर है, इसके साथ में जो गियर राड चलती है, इसको हम सीधा ही दूसरी ओर से हम इसको खींच लेते हैं बाहर की ओर, तो ये बाहर निकल जाती है। और हम इसको एक जगह रख रहे हैं। इसके बाद में जो खोलते वक्त ये ज़रूर देखेंगे, इसकी एक टाइमिंग ज़रूर होती है। ये टाइमिंग आमने सामने होती है, इसके अंदर दो क्रैंक होती हैं, उसको अलग करते हैं और इसके बाद में आगे दिखाते हैं। और इसके बाद में ऑयल पंप है, इसको अलग करते हैं। अलग करने से पहले हम पूरे इंजन को ही हमने नीचे उतार लिया। इसके बाद में जिसका ऑयल पंप है इसको हम अलग रखते हैं, सभी पार्ट्स पार्ट्स से अलग रखते हैं, क्योंकि ये प्लास्टिक का होने के कारण टूट सकता है। और ये टाइमिंग वगैरह हमने आपको पहले ही बता दी है। इसके बाद में जितने भी इसके चारों ओर नट बोल्ट हैं इसको ओपन करते हैं। और ये जो क्रेंक के ऊपर जो प्राइमरी गियर लगा होता है, इसके ऊपर एक वॉशर होता है और साथ ही साथ इसके नीचे एक लॉक टाइप में वॉशर होता है इस नट के, जो इस खांचे के अंदर लगता है साथ में। और इसको हम अलग कर लेते हैं। ये देखें, बिल्कुल सावधानी से यहाँ पे एक गाटर लगी रहती है। और इसको हम बिना टाइमिंग के अभी खोल रहे हैं, क्योंकि हमने आपको टाइमिंग वगैरह दिखा दिया है। और फिट करते वक्त ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि टाइमिंग कहाँ पे है और कहाँ पे रखनी है हमको। ये देखें, ये लॉक वॉशर है और साथ ही साथ एक प्लेन वॉशर है नीचे, लंबा और चौड़ा है। इसको अलग करते हैं। और ये देखिए, इस टाइप में प्लेन वॉशर नीचे और है। इसके बाद में जो ये गिरारी दी गई है प्राइमरी गियर के साथ में वेविएटर है, जो इसको बैलेंसर बनाने का काम करती है। और इस गिरारी को दोनों को ये देखें, टाइमिंग इसकी आउट हो चुकी है, ये घूम गई है। इसके बाद में और ये एक मोटा बुश है जो गाटर पिन की सहायता से लगा हुआ है, इसको अलग कर देते हैं सावधानी से। और ये देख सकते हैं बिल्कुल भी हम हर पार्ट्स को हम सावधानी से आपको दिखा रहे हैं। इस अनुसार ये एक छोटा गाटर है और इसको भी हम एक मोटा वॉशर है, इसको अलग रखते हैं। और इसके बाद में बारी हमारे हर पार्ट्स को खोलने के बाद में इसके अंदर जो क्रैंक है इसको अलग करने की। तो ये एक लॉक था, पहले हमने खोला था, तो यहाँ से ये देखिए जो गियर सिलेक्टर के अंदर दूसरी गिरारी लगती है गियर शाफ्ट वाली, इसके अंदर दो गियर होते हैं। तो इन, इन इसको और जितने भी पार्ट्स हैं और जितने भी नट बोल्ट हैं इसको हम ओपन करेंगे बाद में। और ओपन करने के बाद में ये देखिए हम थोड़ा सा इसके ऊपर चोट मार के इस पार्ट्स को, एक एक पार्ट्स को हम अलग करेंगे। ये देखिए इंजन ओपन होने लगा है। और इसके बाद में ये देखिए सावधानी से इसको उठा लेना है।
और ये क्रेंक वगैरह है, प्राइमरी गियर है, ये सब कुछ अलग हो रहा है इसका। इसके बाद में एक इसका थर्ड पार्ट ज़रूर आएगा जिसके अंदर क्रेंक को कैसे अलग किया जाता है बिना लेथ मशीन पे ले जाए। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। पूरा वीडियो दे, देखने के लिए आपका धन्यवाद।